नमस्कार साथियों, satya ki khoj में आपका स्वागत है। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे कहना चाहूँगा कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सबसे पहले लाल वाले बटन पर क्लिक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को दबा दीजिए, जिससे हम जो भी वीडियो बनाएंगे सबसे पहले आपको मिल जाएगा। दोस्तों, इसी के साथ ही आपसे एक निवेदन करना चाहता हूं कि अगर आप हमारे चैनल को बचाना चाहते हैं और इसी प्रकार के काम को परस्पर पसंद कर रहे हैं तो आप हमें फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकते हैं, जिससे हमारा काम और भी अच्छे से चलता रहे और आपको नई से नई जगह की जानकारियाँ यूं ही मिलती रहें। तो आप सामने दिए गए क्यूआर कोड को स्कैन करके आप हमें फाइनेंशियली सपोर्ट कर सकते हैं। मैं आपके सहयोग का इंतज़ार करूंगा। तो आइए शुरू करते हैं और आज के वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं पिछले वाला वीडियो जो मैंने आपके बीच बनाया था भैरवनाथ के बारे में, जो कि बिहार के बिहार शरीफ मंडल के नालंदा ज़िले के तेतरावा गांव का था। वहीं का नेक्स्ट वीडियो भी है जहां पर माता महारानी मंदिर है। वहां पर किस तरीके से 200 से ज़्यादा अधिक बुद्ध की मूर्तियां प्राप्त हुई हैं, लेकिन उनको माता रानी के गण बताने की कोशिश की जा रही है और सच्चाई को दबाने की कोशिश की जा रही है। तो आज का वीडियो उसी से रिलेटेड है, तो आइए चलते हैं। साथियों, ब्राह्मणवादियों का ब्राह्मण धर्म पूरा का पूरा बुद्धिज़्म से कॉपी है। ये मैं नहीं कहता, यहाँ का इतिहास और ये एविडेंस कहते हैं। ऐसे ही नहीं मैं बोल रहा, आप जहाँ पर देखिए वहाँ पर तथागत बुद्ध से रिलेटेड अगर खुदाई हो रही है और बुद्ध ही निकल रहे हैं, लेकिन ये ब्राह्मणवादी लोग वहाँ पर पहुँच कर बोल देते हैं कि ये कोई बुद्ध का अवशेष नहीं है, ये यहाँ पर हिंदू धर्म सनातन धर्म का अवशेष है। बल्कि सनातन का इनको तो मतलब ही नहीं पता होता है कि असली सनातन होता क्या है। सनातन एक गुणवाचक शब्द है जिसका सनातन धर्म से कोई मतलब नहीं है। जो पुराना धर्म है उसी को सनातन धर्म बोला जाता है। तो आज आप लोगों को इसी से रिलेटेड एक वीडियो दिखाने वाला हूं और लेकर के चलने वाला हूं उसी गांव में जहां का मेरा पिछला वीडियो था। अगर आप लोगों ने अभी तक नहीं देखा है तो तुरंत ही कमेंट बॉक्स में लिंक पिन है, जाकर के देख लीजिए। उसके बाद में इस वीडियो को देखिए या आई बटन पर क्लिक करके भी वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों, आज फिर से लेकर के चलने वाला हूं तितरावा गांव में, जो कि बिहार राज्य के बिहार शरीफ मंडल के नालंदा ज़िले में पड़ता है। आप लोगों को बता देना चाहूँगा, यहाँ पर मैंने पिछला वीडियो जो बनाया था जिसमें मैंने दिखाया था कि एक भैरवनाथ की भव्य मूर्ति बताई जा रही थी, लेकिन उसको जब देखा गया, कपड़ा हटाया गया तो वो तथागत बुद्ध की प्रतिमा निकली। लेकिन यहाँ पर अभी मैं लेकर के चलने वाला हूँ उसी गांव में एक बहुत ही विशालकाय एक ग्राउंडिंग बनी हुई है, एक विशालकाय मंदिर है जिसको कहा जाता है माता महारानी मंदिर, जहाँ पर 200 से ज़्यादा यहाँ पर बुद्ध की प्रतिमाएं प्राप्त हुई हैं, लेकिन ब्राह्मणवादी लोग उसको हड़प करके कभी माता के गण बता दे रहे हैं, कभी काल्पनिक देवी देवता बता दे रहे हैं। आइए मंदिर के अंदर चलते हैं और मंदिर के ग्राउंडिंग में लगी हुई मूर्तियों को देखते हैं और समझते हैं कि सच्चा इतिहास क्या है, अपनी विरासत क्या है। दोस्तों, इन लोगों ने अपनी विरासत को हड़पने का बहुत ही पुराना खेल समझ रखा है और हड़पते चले भी जा रहे हैं। लेकिन गनीमत तो ये है कि यहाँ के जो मूल निवासी लोग हैं, जिनकी ये विरासत है, वो कुछ बोल ही नहीं रहे हैं। ज़रा नज़र डालिए इस मूर्ति पर, ये कटी हुई अधसिर की मूर्ति जिसमें सर नहीं है, तो ये मूर्ति आप खुद बता सकते हैं किसकी मूर्ति है। जो कि आप लोग देख रहे हैं, ये जो बैठी हुई मूर्ति है ये किसकी मूर्ति है। दूर से ही दिख रहा है ये मार्गदाता तथागत गौतम बुद्ध की मूर्ति है, लेकिन इसको यहाँ पर देवता या गण बता दिया गया है। आगे चलते हैं, ये मूर्ति देख सकते हैं, ये अवलोकितेश्वर बोधिसत्व की मूर्ति है जो कि यहाँ पर स्थित है, लेकिन इसको भी गण बताया जा रहा है और विष्णु की मूर्ति बताई जा रही है। खैर वो भी देख लीजिए। साथ ही साथ आप ये अष्टकोणीय स्तूप देख सकते हैं, इसको भगवान शिव का शिवलिंग बताया जा रहा है और इसको शिवलिंग बता करके इस पर चादर डाल दी जा रही है और बताया जा रहा है ये हिंदुज़्म से रिलेटेड है। थोड़ा मंदिर के इधर उधर भी देख लेते हैं, मंदिर के पीछे देखते हैं, ये जो मूर्ति देख सकते हैं आप, ये दूर से ही दिख रहा है, ये भी तथागत गौतम बुद्ध की मूर्ति है। दूर से देख सकते हैं, ये मूर्ति देख लीजिए, ये भी तथागत गौतम बुद्ध की मूर्ति है। लेकिन यहाँ पर इन ब्राह्मणवादियों ने इन मूर्तियों को काल्पनिक देवी देवता बना के रखा हुआ है। आप देख सकते हैं इस प्रकार से यहाँ पर पागल बनाया गया है। ये भी मूर्ति आप देख लीजिए, तथागत बुद्ध की प्रतिमा दीवार में जड़ी हुई। साथ ही साथ ये मूर्ति सामने दिख रही है जो कि अवलोकितेश्वर बोधिसत्व की प्रतिमा है, जिसको ये लोग जूम करके भी आप देख लीजिए, तथागत बुद्ध की प्रतिमा, ये लोग विष्णु की प्रतिमा बता रहे हैं। साथ ही साथ ये अवलोकितेश्वर बोधिसत्व की प्रतिमा है जिसको काट दिया गया है बीच से। ये एक शिलालेख भी मिला है जो कि अशोका लिपि में है, आप लोग देख सकते हैं। और ये अष्टकोणीय स्तूप देख सकते हैं जो कि शिवलिंग बताया जा रहा है, लेकिन ये शिवलिंग नहीं, अष्टकोणीय स्तूप है। साथ ही साथ अब आप लोगों को दिखाने वाले हैं इस मंदिर की मुख्य मूर्ति जो कि यहाँ पर स्थित है। यहाँ पर ब्राह्मणवादियों का कहना है कि यहाँ की जो माता रानी की मूर्ति है वो साक्षात मूर्ति है जिसमें तलवार लेकर के खड़ी हुई हैं। तो आइए पेश है आप लोगों के सामने ये मूर्ति। विशालकाय माता की प्रतिमा है जिसको ये लोग पाखंडवादी लोग बता रहे हैं कि ये जो प्रतिमा है ये माता महारानी की प्रतिमा है। लेकिन मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा ये जो माता का शिल्प है ये वज्रयान परंपरा का शिल्प है। वज्रयान शाखा के वज्र मंजूसी का हो सकता है और उनका ही है, क्योंकि इसमें साफ-साफ दिख रहा है किस प्रकार से इसमें मूर्तियां दर्शाई गई हैं और इसमें जो भुजाएं दर्शाई गई हैं, ये जो वज्रयानी परंपरा के लोग हुआ करते थे, उपासक हुआ करते थे, वो अपनी शिल्प कलाओं में इस तरीके की मूर्ति दर्शाते थे। और उसमें जो वज्रयानी परंपरा में एक बोधिसत्व होता है जिसको मंजूसी कहा जाता है, उन्हीं का ये शिल्प है। और ये आप लोग समझें और विचार करें, क्योंकि मंजूसी शिल्प जो है उसमें चार हाथ दर्शाए जा रहे हैं। इसका मतलब ये नहीं होता है कि उनके चार हाथ थे। ये शिल्प कला जो है अपनी कलाकारी दर्शाने के लिए दिखाया जाता था, तो इसीलिए ये दर्शाया जाता है, बाकी और कुछ नहीं। ये मंजूसी शिल्प है जो कि बोधिसत्व मंजूसी का है और बुद्ध की प्रतिमाओं को इन लोगों ने गण बता दिया है। दोस्तों इसीलिए कहता हूँ, अपनी विरासत को पहचानना सीखिए, अपनी विरासत को जानना सीखिए। जब तक आप अपनी विरासत को पहचानेंगे नहीं, ये पागल लोग हमसे हमारी ही विरासत को दिखा करके, हड़प करके हमसे ही पैसे कमाते रहेंगे। दोस्तों आपसे गुजारिश है, इसीलिए आप अपने बच्चों को शिक्षा दिलाइए, आगे बढ़ाइए और पहचानने की तर्क शक्ति दिमाग में पैदा करिए। तो आप लोगों से गुजारिश है, इस जानकारी को अन्य लोगों में भी शेयर करिए। और सबसे बड़ी बात यह है कि यहाँ पर जाइए और वहाँ पर जैसा जो है देख करके तुरंत ही लोगों को बताइए, लोगों को समझाइए, खुद जाइए, लोगों को लेकर के जाइए। दोस्तों ऐसे ही वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों दी हुई जानकारी कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा और इस वीडियो को लाइक करके अन्य लोगों में भी शेयर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत साधुवाद।